सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे फ्रेंड कुछ कंपनियों के रिजल्ट के बारे में। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। दोस्तों पहला शेयर है jio financial services. इस कंपनी में दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 2.22% की गिरावट देखने को मिली। और फ्रेंड इसके रिटर्न की बात की जाए तो लास्ट एक महीने में 9% का रिटर्न दिया दोस्तों, और लास्ट सिक्स मंथ में दोस्तों 79% का रिटर्न बना के दिया इस कंपनी ने। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं इस कंपनी का रिजल्ट। दोस्तों इस कंपनी की सेल्स इस क्वार्टर में 418 करोड़ की आई है, जो दोस्तों लास्ट क्वार्टर में 414 करोड़ की आई थी। तो क्लियर कट 4 करोड़ का इंक्रीज हुआ इसकी सेल्स में। और दोस्तों लास्ट ईयर का देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि इस कंपनी का आईपीओ अभी आया था। और दोस्तों इस कंपनी का खर्चा 98 करोड़ का आया है, जो लास्ट क्वार्टर में 94 करोड़ का था, तो इसमें भी 4 करोड़ का इंक्रीज हुआ है दोस्तों। और कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन दोस्तों 77% का है, जो लास्ट क्वार्टर में भी 70% का ही था। और अदर इनकम की बात किया तो कंपनी ने 78 करोड़ की अदर इनकम जनरेट की है, जो लास्ट क्वार्टर में 67 करोड़ की थी। और दोस्तों इस कंपनी का नेट प्रॉफिट 311 करोड़ का आया है, जो लास्ट क्वार्टर में दो सौ चौरानवे करोड़ का आया था। तो फिर नेट प्रॉफिट में इसके इंक्रीज हुआ है। और दोस्तों इसका ईपीएस भी बढ़ा है, जीरो पॉइंट फोर्टी नाइन का हो गया है, जो लास्ट क्वार्टर में जीरो पॉइंट फोर्टी सिक्स का था। तो दोस्तों इस कंपनी के शेयर में आपको तेजी देखने को मिल सकती है क्योंकि कंपनी का क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट में इंक्रीज देखने को मिल रहा है दोस्तों। 6% का इंक्रीज देखने को मिला है फ्रेंड इसके क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट में। तो दोस्तों इस कंपनी की एनआईआई लास्ट क्वार्टर में दो सौ उनहत्तर करोड़ की थी दोस्तों, जो इस क्वार्टर में 280 करोड़ की आई है। तो फ्रेंड इसमें आपको इंक्रीज देखने को मिल रहा है, जो फ्रेंड काफी प्लस पॉइंट है। इससे में दोस्तों आपको तेजी देखने को मिल सकती है। बाकी दोस्तों मार्केट पे डिपेंड करेगा, ग्लोबल मार्केट में वैसे ही फ्रेंड काफी टेंशन बनी हुई है। नेक्स्ट है दोस्तों Hdfc bank. इस शेयर में 2.64% की तेजी देखने को मिली दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। और दोस्तों लास्ट वन मंथ में शेयर ने 6% का रिटर्न बना के दिया है। चलिए फ्रेंड देखते हैं इस कंपनी का रिजल्ट। दोस्तों इस कंपनी का रेवेन्यू उनहत्तर हजार चार सौ चौंतीस करोड़ का आया है, जो लास्ट क्वार्टर में अठहत्तर हजार आठ करोड़ का था। और दोस्तों लास्ट ईयर ये सैंतालीस हजार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ का था। तो फ्रेंड इसके रेवेन्यू में इंक्रीज होते हुए देखने मिला है quarter to quarter and year to year भी। और इस कंपनी का फाइनेंशियल मार्जिन माइनस चौंतीस परसेंट का आया है, जो लास्ट क्वार्टर में माइनस बीस परसेंट का था और लास्ट ईयर ये पंद्रह परसेंट का था दोस्तों। वहीं दोस्तों इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात किया तो फिर अठारह हजार करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो लास्ट क्वार्टर में सत्रह हजार सात सौ अठारह करोड़ का था। तो दोस्तों इसमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिला है और लास्ट ईयर ये बारह हजार छह सौ चौंतीस करोड़ का था। और इस कंपनी का ईपीएस भी बढ़ा है दोस्तों, तेईस पॉइंट बीस का देखने को मिला है, जो लास्ट क्वार्टर में बाईस पॉइंट तिहत्तर का था दोस्तों। फ्रेंड इसमें भी आपको तेजी देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आपको इस में तेजी देखने को मिल सकती है। और इस कंपनी ने डिविडेंड का भी ऐलान किया है। तो दोस्तों Hdfc bank limited ने उन्नीस पॉइंट पचास पैसे पर शेयर का डिविडेंड का ऐलान किया है। तो फ्रेंड काफी अच्छा इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है। और इसकी रिकॉर्ड डेट दोस्तों मई 10 फ्राइडे को रखा गया है। तो फ्रेंड अगर आपको इस कंपनी का दोस्तों डिविडेंड चाहिए तो फ्रेंड 10 मई तक शेयर आपको अपने अकाउंट में रखने होंगे, तभी फ्रेंड आपको इसका डिविडेंड मिलेगा। तो दोस्तों इस कंपनी का मार्केट का दोस्तों एस्टिमेट था सोलह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर करोड़ का। तो फ्रेंड उसके करीबी शेयर ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया है सोलह हज़ार तीन सौ तिहत्तर करोड़ का। और फ्रेंड इस कंपनी का एन आई आई उनतीस हज़ार सात करोड़ का है, जो लास्ट क्वार्टर में अट्ठाईस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ का था। तो दोस्तों इसमें इंक्रीज देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों मार्केट का एस्टिमेट इस शेयर में उनतीस हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ का एन आई आई का था, नेट इंटरेस्ट इनकम होती है। तो दोस्तों इस शेयर पे आप फोकस रखें फ्रेंड, सोमवार को आपको इस शेयर में भी इस कंपनी के रेल का दोस्तों असर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा।